बंधुओं, जय श्री कृष्णा। आज हम बात करेंगे सफला एकादशी 2024 के बारे में। कब है साल की पहली एकादशी, जानिए तिथि और पूजा का शुभ मुहूर्त और व्रत कथा। हिंदू पंचांग के अनुसार पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है। सफला एकादशी भगवान विष्णु को बेहद प्रिय है। सफला एकादशी अपने नाम के अनुसार सभी कार्य में सफलता दिलाने वाली और मनोकामना पूर्ण करने वाली मानी जाती है। जो हर काम में असफल होते रहते हैं या खूब मेहनत के बाद भी जिन्हें सफलता नहीं मिलती है, ऐसे लोगों को सफला एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। कहा जाता है कि सफला एकादशी का व्रत रखने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मनोकामनाएं पूरी करते हैं। ऐसे में चलिए जानते हैं नए साल में सफला एकादशी कब है। आइए तो आज हम इसके बारे में भी जान लेते हैं। पौष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि की शुरुआत 7 जनवरी की रात बारह बजकर इकतालीस मिनट से हो रही है। अगले दिन 8 जनवरी रात बारह बजकर छियालीस मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। उदया तिथि के अनुसार सफला एकादशी का व्रत 7 जनवरी के दिन रखा जाएगा। ये साल की पहली एकादशी है। सफला एकादशी के व्रत का पारण 8 जनवरी सोमवार के दिन सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बीच किया जा सकता है। सफला एकादशी के दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु का ध्यान रखते हुए उन्हें पंचामृत से स्नान करवाएं। इसके बाद गंगा जल से स्नान करवाकर भगवान विष्णु को कुमकुम अक्षत लगाएं। सफला एकादशी की कथा का श्रवण या वाचन करें और दीपक और कपूर से श्री हरि की आरती उतारें एवं प्रसाद सभी में वितरित करें। भगवान विष्णु के पंचाक्षर मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का यथासंभव तुलसी की माला से जाप करें। इसके बाद शाम के समय भगवान विष्णु के मंदिर अथवा उनकी मूर्ति के समक्ष भजन कीर्तन का कार्यक्रम करें। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु सहित देवी लक्ष्मी की पूजा करने से इस जीवन में धन और सुख की प्राप्ति होती है। परलोक में भी इस एकादशी के पुण्य से उत्तम स्थान मिलता है। सफला एकादशी का महत्व धार्मिक मान्यता है कि सफला एकादशी के दिन व्रत रखकर जगत के पालनहार श्री हरि विष्णु की पूजा करने से व्यक्ति को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। साथ ही जो व्यक्ति पूरी श्रद्धा और सच्चे मन से भगवान विष्णु की पूजा और व्रत करता है, उसके सभी काम सफल हो जाते हैं। बंधुओं, आज हम पढ़ लेते हैं एकादशी की katha के बिना ये व्रत अधूरा माना गया है। पौराणिक कथाओं के अनुसार प्राचीन काल में चंपावती नगरी में महिष्मान नामक एक राजा उसके चार पुत्रों के साथ रहता था। उसका सबसे बड़ा लुम्पक नाम का पुत्र महापापी और दुष्ट था। वह हमेशा कुकर्मों में लीन रहकर देवी देवताओं की निंदा करता था। एक दिन राजा ने क्रोध में आकर उसे राज्य से बेदखल कर दिया था। इसके बाद लुम्पक जंगल में रहकर मांसाहार खाकर अपना जीवन यापन कर रहा था। पापी ने अनजाने में पूरा किया सफला एकादशी व्रत। कहते हैं कि कभी कभी अनजाने में भी प्राणी ईश्वर की कृपा का पात्र बन जाता है। ऐसे ही कुछ लुम्पक के साथ भी हुआ। एक बार भीषण ठंडी की वजह से वह रात में सो नहीं पाया। रात भर ठंड में कांपता रहा, जिसके कारण वह मूर्छित हो गया। उस दिन पौष माह के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि थी। अगले दिन जब होश आया तो अपने पाप कर्मों पर पछता पश्चाताप हुआ और उसने जंगल से कुछ फल इकट्ठा किए और पीपल के पेड़ के पास रखकर भगवान विष्णु का स्मरण किया। इस सर्द रात को भी उसे नींद नहीं आई। वह जागरण कर श्री हरि की आराधना में लिप्त था। ऐसे में अनजाने में उसने सफला एकादशी का व्रत पूरा कर लिया। सफला एकादशी व्रत के प्रताप से विष्णु जी ने उसे समस्त पापों से मुक्त कर दिया और वह पुनः राज्य में पिता के पास रहने लगा। पिता ने सारी बात जानकर पुत्र लुम्पक को राज्य की जिम्मेदारी सौंप दी और वन में हरि भजन करने चले गए। लुम्पक ने वृद्धावस्था तक शास्त्र अनुसार राज किया और अंत में वन में जाकर विष्णु जी की पूजा की। एकादशी व्रत के फलस्वरूप मोक्ष को प्राप्त हुआ। मान्यता है कि सफला एकादशी का व्रत व्यक्ति के सारे कार्य सिद्ध कर देता है। बंधुओं, यदि आप भी इस तरीके से सफला एकादशी का व्रत करते हैं तो आपके भी सभी कार्य सफल होते हैं और आपको भी मोक्ष प्राप्ति का रास्ता मिलता है। बंधुओं, यदि आपको ये katha पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही अच्छे वीडियो देखने के लिए, बने रहिए मेरे साथ।